Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो लीबरा क्याल की है और ये एक खास शॉटकेट की मैं आज आपको बताऊंगा और वो शॉटकेट की क्या है अभी आपको बताता हूँ पहले ये समझ लेते हैं कि इसका काम क्या है देखिए कोई भी डेटा हो आप ये देखिए ये हमारे पास एक डेटा है जिसे मैंने जूम किया है आप देख सकते हैं इसको सेलेक्शन में लेना है तो आप माउस को ड्रैग करते हुए इसको इस तरह सेलेक्शन में ले सकते हैं दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप shift press करके cursor को कहीं भी रखिए यहाँ पर और shift press करके आप इससे selection में ले सकते हैं with the help of navigation key तो navigation key का प्रयोग कीजिए और shift press करके इसको धीरे धीरे करके इस तरह से selection में आप ले सकते हैं easily ठीक है अगला तरीका जो है वो क्या हो सकता है कि shortcut key का use करके तो ये shortcut key कैसे आप use करेंगे देखिए cursor आपका कहीं भी है जैसे माली जी यहीं पर रखा हुआ है तो आपको numeric आप देखिए keyboard में numeric button होता है 123456 और इसके साथ num lock ऐसे करके आता है तो आपको right side में numeric button प्रेस करना है control प्रेस करना है और control के साथ right side में जो numeric button होता है उसको press करना है और उसके बाद आप ये trick कर पाएंगे बहुत ही easily कैसे करेंगे ये देखते है तो control प्रेस करता हूँ और numeric button numeric button में आपको star प्रेस करना है तो आप देख पा रहे हैं कि ये पूरा ही data selection में आ गया जैसे ही मैंने control के साथ numeric button star प्रेस किया तो ये पूरा data selection में आ गया